नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं BusinessGrowth स्ट्रेटेजी के इस कोर्स में, और उम्मीद करता हूं कि आपने इसका इंट्रोडक्टरी वीडियो देख लिया होगा कि इस पूरे कोर्स की ड्यूरेशन में हम क्या-क्या टॉपिक सीखने वाले हैं और किस तरह से उसकी प्रैक्टिस करके अपने बिजनेस को एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की ओर ले जाने वाले हैं। तो आज हम बात करेंगे फर्स्ट चैप्टर के बारे में, और फर्स्ट चैप्टर में हम सीखेंगे procedure and documentation for business establishment. अगर आप अपने बिजनेस का एस्टैब्लिशमेंट करना चाहते हैं तो सबसे पहले सिस्टमेटिक तरीके से बिजनेस को आप प्रोसीजर वाइज बिजनेस को एस्टैब्लिश करेंगे, क्योंकि देखा गया है कि बहुत सारे business owner क्या करते हैं कि बिजनेस शुरू कर देते हैं, धीरे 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 पता लगता है एक साल हो गया, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, पाँच साल हो गए, और पाँच साल बाद जाके पता लगता है कि मुझे ब्रांड भी रजिस्टर कराना था, जिस नाम से मैं बिजनेस चला रहा हूँ वो ऑलरेडी कोई रजिस्टर्ड ब्रांड है और उसने क्लेम आपके ऊपर भेज दिया है। मतलब हमें जो प्रोसेस है ना वो फर्स्ट डे से पहले फॉलो करना चाहिए। हमें सब कुछ पता होना चाहिए कि बिजनेस के लीगल राइट्स मेरे पास क्या-क्या हैं और मेरी वर्चुअल एसेट कैसे क्रिएट होने वाली है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, आज के समय पर ब्रांड की पावर बहुत बड़ी पावर है, और यदि गलती से भी आप किसी बिजनेस को कर रहे हैं और उसका नाम ऑलरेडी किसी दूसरी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन के नाम पर है तो आप एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं या आपके प्रति लीगल कार्रवाई हो सकती है। इसीलिए इन सारी घटनाओं से बचने के लिए, चीज़ों से बचने के लिए हमें बिजनेस को सिस्टमेटिक तरीके से शुरू करना चाहिए। तो आज हम यही बात करेंगे कि क्या प्रोसेस है, क्या प्रोसीजर है, क्या documentation हमें चाहिए बिजनेस का एस्टैब्लिशमेंट करने के लिए। तो सबसे पहली चीज़ है बिजनेस आइडेंटिटी। आप जो बिजनेस करने जा रहे हैं ना, उसकी आइडेंटिटी आप कैसे रखने वाले हैं। फ्रेंड, ज़्यादातर देखा गया है जब हम एक स्मॉल स्केल बिजनेस करते हैं ना, तो हम सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस करते हैं, मतलब एक ही व्यक्ति उस बिजनेस का मालिक होता है और उसी का पैन कार्ड उसी की फर्म का पैन कार्ड हो जाता है एक तरह से, है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें अपने बिजनेस की आइडेंटिटी क्रिएट करनी है और ये डिसाइड करना है कि बिजनेस की आइडेंटिटी राइट तरीके से मैं कैसे डिसाइड करूँगा। जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म आप बना सकते हैं अपने बिजनेस की, सोल प्रोप्राइटरशिप की जगह आप बना सकते हैं ओपीसी, वन पर्सन कंपनी। देखिए दोनों में एक बहुत बड़ा अंतर है। सोल प्रोप्राइटरशिप का मतलब है कि आप खुद ही एक कंपनी के मालिक हैं, और वन पर्सन कंपनी का मतलब है आपकी जो कंपनी है वो कंपनी प्रारूप के हिसाब से बनी हुई है, और यहाँ पर दोनों की आइडेंटिटी अलग-अलग हो जाती है क्योंकि दोनों का पैन नंबर अलग होता है। क्यों ऐसा करना चाहिए, ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस कर रहे हैं और किसी तरह का कोई लॉस हो जाता है, कोई हानि हो जाती है, कोई मिसहैपनिंग हो जाती है, तो आपके बिजनेस की जितनी वैल्यू है ना वो तो है ही है, प्लस उस लॉस की भरपाई करने के लिए आपकी निजी संपत्ति को भी शामिल किया जा सकता है। लेकिन अगर आपके बिजनेस की कंपनी की आइडेंटिटी है ना, तो उस कंपनी की जितनी वैल्यू है केवल उतना ही भुगतान आपसे लिया जा सकता है। फाइन। उसके बाद पार्टनरशिप। अगर आपको लगता है आपके साथ और भी साथी हैं जो मिलकर आपके साथ बिजनेस कर रहे हैं, तो आप दो या दो से अधिक लोगों को जोड़कर अपने साथ एक पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग पार्टनरशिप करते हैं लेकिन कोई लीगल documentation नहीं होता उनका, जिसकी वजह से प्रॉफिट या लॉस होने के कारण उनको बहुत अधिक पैसे की भरपाई करनी पड़ जाती है और कई बार तो अपनी निजी संपत्ति भी उसमें जोड़ देनी पड़ती है, क्योंकि वो घाटा पूरा करने के लिए आपकी निजी संपत्ति भी आप ही की पर्सनल एसेट मानी जाती है। लेकिन अब अगर आप एक रजिस्टर्ड पार्टनरशिप डीड करते हैं तो आपके पास एक लिखा हुआ प्रावधान होता है कि जिसके अंतर्गत ये पता लगता है कि आपकी लाइबिलिटी कितनी है। ज़्यादातर बिजनेस में क्या होता है, जब पार्टनरशिप करते हैं फिफ्टी फिफ्टी होता है, दोनों बराबर पैसा लगाते हैं, दोनों मिलकर बराबर काम करते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है, रेशो जो होता है वो डिफरेंट होता है, sixty forty, seventy five twenty five, seventy thirty. लेकिन अगर आपकी पार्टनरशिप डीड नहीं बनी हुई तो आपका कोई भी रेशो हो, गवर्नमेंट की निगाह में माना जाएगा कि आप बराबर के लाभ और हानि के भरपाई के हकदार हैं। इसीलिए आपकी जो पार्टनरशिप है वो रजिस्टर्ड होनी चाहिए पार्टनरशिप एक्ट 1932 के अंतर्गत, 1932। अब ये कौन करेगा? आपका जो लॉयर है, आप उसको कांटेक्ट करें कि मुझे पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर करनी है। जब आप पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर करेंगे तो उसकी एक आइडेंटिटी होगी, उसका अलग से पैन नंबर होगा, उसकी अलग से रिटर्न फाइल होगी, आपकी रिटर्न फाइल से उसका कोई लेना देना नहीं है। तो एक सेफेस्ट साइट पर आप पार्टनरशिप डीड रजिस्टर करके करते हैं तो काम अच्छे से सेफ रहता है। दूसरा हो गया एलएलपी। अभी पार्टनरशिप में भी क्या होता है, पार्टनरशिप एक्ट लगता है। पार्टनरशिप में भी पार्टनरशिप एक्ट लगता है, मतलब कोई भी अगर प्रॉब्लम होगी तो पार्टनरशिप एक्ट के अंतर्गत जो भी प्रावधान है उन्हीं को फॉलो करना होगा। लेकिन अगर आप एलएलपी बनाते हैं, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप, यहाँ पार्टनरशिप तो है, ध्यान से देखो, लिमिटेड लाइबिलिटी मतलब देनदारी निश्चित है। अगर आपकी कंपनी की वैल्यू फॉर एग्जांपल पाँच लाख रुपए है और अगर कंपनी कितने का भी लॉस कर दे, दस लाख का, पंद्रह लाख का, पचास लाख का, एक करोड़ का, तो आपकी देनदारी केवल पाँच लाख तक की रह जाती है कानूनी प्रावधान के अंतर्गत। इसीलिए जब आप पार्टनरशिप करें तो limited liability partnership LLP form करें। अगर आपको लगता है बिजनेस का प्रारूप थोड़ा सिस्टमेटिक तरीके से करना है, आने वाले समय में और लोग अपने साथ जोड़ने हैं, अपनी कंपनी की एक वैल्यू क्रिएट करनी है, लोगों के प्रति जो आपकी कंपनी है उसकी लॉयल्टी बढ़ जाए, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम प्राइवेट लिमिटेड कंपनी फॉर्म कर सकते हैं। कम भारतीय कंपनी अधिनियम 1956 के अंतर्गत आप एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी फॉर्म कर सकते हैं। इसका फायदा क्या होता है कि आपके डायरेक्टर्स की जो लाइबिलिटी है वो तो निश्चित होती होती है, प्लस आपकी कितनी इक्विटी है इसका भी अधिकार आपके पास होता है, कितने परसेंट शेयर आपके पास हैं, भविष्य में अपने शेयर किसी दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफर भी कर सकते हैं। फाइन। नेक्स्ट हो गया public limited company. Public limited company उस तरह से होती है, अगर आपका फ्यूचर विजन बहुत बड़ा है कि मुझे भविष्य में अपनी कंपनी का आईपीओ लिस्ट करना है, या अपनी कंपनी में बहुत सारे डायरेक्टर जोड़ने हैं, या अपनी कंपनी के शेयर पब्लिक को इशू करने हैं, या पब्लिक को इशू ना करके आप अपने पर्सनल लेवल पर लोगों को अपनी कंपनी के शेयर देना चाहते हैं, तो आप पब्लिक लिमिटेड कंपनी भी फॉर्म कर सकते हैं। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपने बिजनेस की आइडेंटिटी किस लेवल पर क्रिएट कर सकते हैं।
या करना चाहते हैं, और ये इस बात पर भी निर्भर करता है कि आपका बिजनेस को लेकर क्या विज़न है। जैसे मेरी फर्म भी है, मेरी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी भी है और मेरी पब्लिक लिमिटेड कंपनी भी है। तो शुरुआत मैंने एक फर्म से की थी। जब मेरा फर्म का व्यापार बहुत अच्छे से एस्टेब्लिश हो गया, फिर मैंने उसको एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में कन्वर्ट कर लिया। और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में कन्वर्ट करने के बाद जब बिजनेस एक्सपेंशन की ओर जाने लगा और मुझे लगा कि अब मेरा फ्यूचर विजन और बड़ा हो सकता है, तो मैंने पब्लिक लिमिटेड कंपनी को फॉर्म किया। फाइन, तो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आइडेंटिटी कैसी आप बनाना चाहते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है certification, registration and licensing. Friends ध्यान रखिए, हर बिजनेस के लिए ना डिफरेंट डिफरेंट सर्टिफिकेशन चाहिए होते हैं या लाइसेंस चाहिए होते हैं। तो अगर आप एक सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म है, इस बात का प्रूफ क्या है आपके पास कि भाई आपकी जो फर्म है वो सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म है और ये इस दिन से शुरू हुई थी। उसके लिए आपके पास एक होता है shop establishment certificate. Shop establishment certificate, अगर आप शॉप एस्टेब्लिशमेंट सर्टिफिकेट बना लेते हैं तो इसका मतलब आपकी जो सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म है वो भी रजिस्टर्ड है एक तरह से, वो आपके पास इसका एक लीगल डॉक्यूमेंट है, है ना। नेक्स्ट जो हो गया मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, अगर आप चला रहे हैं तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का लाइसेंस होता है। जैसे आप इंडस्ट्रियल एरिया में चला रहे हैं तो उससे रिलेटेड लाइसेंस होता है, फायर से रिलेटेड वर्क है तो फायर से रिलेटेड लाइसेंस होता है, ड्रग से रिलेटेड तो ड्रग से रिलेटेड लाइसेंस होता है, फूड इंडस्ट्री से रिलेटेड है तो फूड इंडस्ट्री से रिलेटेड लाइसेंस होते हैं। तो आपको देखना है कि आप किस तरह की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चला रहे हैं, कहाँ चला रहे हैं, उस राज्य में या उस इंडस्ट्रियल एरिया में या उस जगह पर किस तरह के लाइसेंस की रिक्वायरमेंट है। जैसे पॉल्यूशन बेस्ड आप कोई प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो पॉल्यूशन से संबंधित लाइसेंस आपके पास होना चाहिए कि पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने आपको परमिशन दी है कि हाँ आप इस बिजनेस को यहाँ कर सकते हैं। उसके बाद एमएसएमई रजिस्ट्रेशन, ये अनिवार्य नहीं है, लेकिन अगर आपके पास एमएसएमई रजिस्ट्रेशन होता है तो भारत सरकार ने बहुत सारे benefits micro medium and small enterprises को दिए हुए हैं, उसका लाभ आप ले सकते हैं। जैसे कहीं भी आप टेंडर भरते हैं तो टेंडर भरने में एमएसएमई को प्राथमिकता दी जाती है। एक और एक और बेनिफिट होता है, मान लीजिए एक नॉन एमएसएमई कंपनी है, उसने प्रोडक्ट का रेट हंड्रेड रुपये दिया है और आपका एक सौ दस रुपये है, तो एमएसएमई की जो बिडिंग होगी उसमें भी आपको प्रायोरिटी मिलती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ नियम बनाया है कि इतने जो एक, एक लेवल के कॉर्पोरेट्स हैं वो कोई भी मटेरियल प्रोक्योर करेंगे, खरीदेंगे, तो उनको एमएसएमई से भी खरीदना अनिवार्य है। भारत सरकार कहीं भी कोई प्रोजेक्ट लगाएगी, कोई भी काम करेगी और उसमें मटेरियल की रिक्वायरमेंट रहेगी तो एमएसएमई से खरीदेंगे। उसके बाद में जो कॉमन चीज़ें हो गई, या अगर आपकी फर्म है, आपकी एलएलपी कंपनी है, आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, आपकी पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, रजिस्टर्ड पार्टनरशिप है, तो आपके पास कंपनी का सेपरेट पैन नंबर होगा। अगर सोल प्रोप्राइटरशिप है तो आप ही का पैन नंबर उसमें एप्लीकेबल होगा। उसके बाद GST number, goods and service tax number आपके पास होना चाहिए, नहीं है तो फर्म रजिस्ट्रेशन के बाद आप जीएसटी के लिए अप्लाई ज़रूर करें। रिक्वायर्ड लाइसेंस इफ एनी, बहुत सारे बिजनेसेस में अलग-अलग लाइसेंस रिक्वायर्ड होते हैं। जैसे मान लीजिए आप आप क्रैकर से रिलेटेड मतलब बम पटाखे से रिलेटेड बिजनेस करते हैं तो फायर लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। आप ऐसा प्रोडक्ट लेदर से रिलेटेड कोई बिजनेस कर रहे हैं तो आपके पास पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का सर्टिफिकेट होना चाहिए। आप फूड से रिलेटेड बिजनेस कर रहे हैं तो एफएसएसआई का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। अलग अलग बिजनेसेस में अलग अलग लाइसेंस रिक्वायर्ड होते हैं, वो लाइसेंस आपके पास होने चाहिए। अगर नहीं है तो वो लाइसेंस के लिए आप अप्लाई करें। आज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारा सिस्टम किया हुआ है, गवर्नमेंट की साइट पर जाएं, देखें आपके कौन कौन से लाइसेंस हैं, कहाँ कहाँ पर उसकी अथॉरिटी है, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। फ़ीस सबमिट भी ऑनलाइन कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट सबमिशन भी ऑनलाइन कर सकते हैं, या आप डिपार्टमेंट में जाकर उनका जहाँ भी कार्यालय है वहाँ पर जाकर भी अपने रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, या किसी एजेंट के ज़रिए भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है समय की व्यस्तता बहुत अधिक है और पैसे की वैल्यू आपके लिए कम है तो आप ये काम एजेंट के थ्रू भी करा सकते हैं। इसके अलावा करंट बैंक अकाउंट आपका होना चाहिए, क्योंकि आप इंडिविजुअल आइडेंटिटी के रूप में नहीं, आप एक business owner के रूप में काम कर रहे हैं, तो आपके बिजनेस का जो भी आपका ब्रांड नेम या कंपनी नेम है उससे आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए। अगर बैंक अकाउंट होता है तो समझ लीजिए कि जो सामने वाला व्यक्ति है वो आसानी से ट्रांजैक्शन करने में सक्षम होगा आपसे, क्योंकि इंडिविजुअल लेवल पर आपके पर्सनल नाम पर लोग पैसा देने के लिए तैयार नहीं होते। वो कहते हैं कि बिजनेस की कंपनी का नाम तो आपका ही है, फर्म का नाम तो आपका ही है, लेकिन आप पैसे मुझे पर्सनल अकाउंट में ले रहे हैं तो मुझे बिल कैसे मिलेगा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपका करंट अकाउंट होना चाहिए, जिस भी कंपनी की जो भी रजिस्टर्ड आपने नाम रखा हुआ अपनी फर्म का। फाइन। तो ये सर्टिफिकेशन, रजिस्ट्रेशन, लाइसेंसिंग है जो अनिवार्य है अगर आप बिजनेस को सिस्टमेटिक तरीके से बनाते हैं और भविष्य में उससे बहुत अधिक पैसा कमाना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो सिस्टमेटिक तरीके को आपको फॉलो करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो आपको ये भी डिसाइड करना है कि आप जो बिजनेस करने जा रहे हैं, जिसका एस्टेब्लिशमेंट कर रहे हैं, उसमें टाइप ऑफ बिजनेस क्या है। अभी टाइप ऑफ बिजनेस का मतलब क्या है कि भाई आप जो बिजनेस कर रहे हैं उसमें सारा का सारा सेगमेंट रिटेल का है, कि आप एंड यूजर से डील कर रहे हैं, या आप होलसेल कर रहे हैं, या आप डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क चला रहे हैं, या आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, मतलब मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहे, आप किसी से मटेरियल लेते हैं और आगे मटेरियल को सेल कर देते हैं। फाइन। या मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं और साथ में इंपोर्ट भी कर रहे हैं, या आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, या आप कमीशन बेसिस पर सप्लाई कर रहे हैं मटेरियल। आप इंपोर्ट भी कर सकते हैं, एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, और इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों भी कर सकते हैं आप, है ना, कोई बाउंडेशन थोड़ी है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि बिजनेस का मॉडल आपका क्या है, किस टाइप का बिजनेस कर रहे हैं। यहाँ एक बात और इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि जो लोग रिटेल कर रहे हैं वो होलसेल नहीं कर सकते, या जो डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं वो इंपोर्ट नहीं कर सकते, एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। हो सकता है आपका बिजनेस इस तरह का हो, आप रिटेल भी करते हैं, आप होलसेल भी करते हैं, आपने डिस्ट्रीब्यूशन चैनल भी बना रखा है अपना, बहुत सारे मटेरियल आप इंपोर्ट करते हैं, बहुत सारे मटेरियल आप एक्सपोर्ट करते हैं, बहुत सारे मटेरियल में आप ट्रेड करते हैं। एक ही कंपनी मल्टीपल तरीके से बिजनेस को कर सकती है, आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपका जो प्रोडक्ट है उसमें आप किस तरह की डीलिंग करना चाहते हैं। तो ये सारे प्रावधान हैं जिनको आप फॉलो कर सकते हैं। आपकी जो इन्फॉर्मेशन है ना, वो जितनी बेहतर तरीके से आपके पास होगी, जितनी बेहतर तरीके से आप चीज़ों को ड्राफ्ट करेंगे, उतना ही ज़्यादा आसान होगा बिजनेस को सही तरीके से एस्टेब्लिश करना और एक्सपेंशन की ओर ले जाना। फाइन। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, अब हमें बिजनेस को शुरू करना है। हमने फर्म का रजिस्ट्रेशन कर लिया, हमने जीएसटी नंबर ले लिया, हमने पैन नंबर ले लिया, हमने एमएसएमई सर्टिफिकेशन करा लिया, रिक्वायर्ड लाइसेंस ले लिए, परमिशंस ले ली जहाँ जहाँ से परमिशन लगनी है। ये सारे डॉक्यूमेंट जब इकट्ठे आपके पास हो जाएंगे, अब आप रेडी हैं अपने बिजनेस का शुभारंभ करने के लिए। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, भारत जैसे देश में लोग व्यापार शुरू कर देते हैं और जब आगे बढ़ते हैं तो पता लगता है ये चीज़ तो मैंने की नहीं। तो वो सारी चीज़ें करना भी बहुत अनिवार्य है। लेकिन अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से करते हो तो फर्स्ट डे से आपको सारी प्लानिंग करनी होती है। एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर और है कि जब आप अपने बिजनेस में करते हैं ना, दो चीज़ें होती हैं, एक होती है फर्म नेम, आपकी फर्म का नाम क्या है, और आपका ब्रांड नेम। ब्रांड नेम दोनों ही इंपॉर्टेंट बात है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, मेरी कंपनी है, हम लोग मॉड्यूलर किचन बनाते हैं, तो मेरी फर्म का नाम है ज्ञान ओवरसीज और मेरा ब्रांड का नाम है Mettas, M E T T A S, Mettas lifestyle. इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी कंपनी का नाम क्या है और ब्रांड का नाम क्या है। हो सकता है आपकी कंपनी का नाम और ब्रांड का नाम सेम भी हो, और हो सकता है दोनों अलग भी हों। एक ही कंपनी के मल्टीपल ब्रांड होते हैं, तो एक ही कंपनी के जब मल्टीपल ब्रांड होते हैं तो सभी में सेम नाम तो आएगा नहीं। जैसे ज्ञान ओवरसीज कंपनी है, मेटास ब्रांड बनाती है, वुडस बनाती है और अलग अलग तरह के ब्रांड बनाती है। तो एक कंपनी के मल्टीपल ब्रांड भी हो सकते हैं और इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका फर्म का नेम या कंपनी का नाम क्या है और ब्रांड का नाम क्या है। एक बात ध्यान रखिएगा, जब आपका सेपरेट एक ब्रांड नेम है तो इसकी भी एक आइडेंटिटी क्रिएट करनी है। वो क्या है, सबसे पहले अप्लाई करो ट्रेडमार्क के लिए, टीएम, ताकि भविष्य में कोई व्यक्ति यदि इस तरह के नाम का इस्तेमाल करता है तो आप ये बात को क्लेम कर पाएँ कि ये रजिस्टर्ड नेम मेरा है, मेरी फर्म का नाम है, मैं इस व्यापार चिन्ह से व्यापार कर रहा हूँ। उसके लिए क्या करना होगा, आप अपने फर्म के डॉक्यूमेंट के साथ साथ अपना जो ब्रांड नेम है ये ट्रेडमार्क अथॉरिटी को देंगे, वो आपको एक लाइसेंस दे देंगे कि ठीक है आपका ये ट्रेडमार्क है, और डेढ़ साल, दो साल, ढाई साल के अंदर अगर कोई ऑब्जेक्शन नहीं आता है तो इस ट्रेडमार्क को वो आर में कन्वर्ट कर देंगे, रजिस्टर्ड ब्रांड बन जाएगा आपका। फाइन। हमारा जो मेटास है पिछले तीन साल पहले ये आर में कन्वर्ट हो गया है, रजिस्टर्ड ब्रांड है। तो ये डिपेंड करता है कि आप कितने समय से उस व्यापार को कर रहे हैं और कहीं कोई दूसरा व्यक्ति उसी नाम से व्यापार तो नहीं कर रहा है। इसीलिए जो ट्रेडमार्क अथॉरिटी है वो एक समय लेती है कि उस समय अवधि में वो चेक कर लेते हैं कि कोई दूसरा ब्रांड तो रजिस्टर्ड नहीं है इस नाम से, अगर है उनका कोई ऑब्जेक्शन आता है तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच जाती है। वैसे तो सिस्टम ये है कि पहले सारी चीज़ें तैयार कर लें कि ऑब्जेक्शन आए ना, या पहले से चेक करा लें कि भाई ये मैं नाम रखना चाहता हूँ अपने ब्रांड का, ये नाम अवेलेबल है या नहीं, या कोई कंपनी का ऑब्जेक्शन तो नहीं आएगा इस पर, उसके बाद आपको ब्रांड नेम रखना चाहिए। फाइन, तो ये एक तरीका है। जब ये सारी चीज़ें हो जाएं तो समझ लीजिए कि अब आपका जो शिप है वो समुद्र में तैरने के लिए तैयार है। अब हमें क्या करना है, गेट सेट गो। चलिए आइए व्यापार की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले सिलेक्ट प्रोडक्ट। आपको ये देखना है कि किस तरह के प्रोडक्ट्स में आप डील करना चाहते हैं। तो सबसे पहले अपना प्रोडक्ट का सिलेक्शन करें। जब आप ये डिसाइड कर लें कि मुझे इस प्रोडक्ट में डील करना है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैंने जब अपनी कंपनी को बना के तैयार किया, रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कराया, ब्रांड बनाया, जीएसटी नंबर सब कुछ ले लिया, तो मैंने डिसाइड किया कि मुझे स्टेनलेस स्टील प्रोडक्ट्स में डील करना है। अब स्टेनलेस स्टील इंडस्ट्री जो है ना, उसमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट वर्टिकल हैं। जैसे स्टेनलेस स्टील के स्पेयर पार्ट्स हो सकते हैं, यूटेंसिल्स हो सकते हैं, एक्सेसरीज हो सकती हैं, हार्डवेयर हो सकता है, या कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट हो सकता है, कोई फर्नीचर हो सकता है। तो उसके बाद सबसे पहले हमने काम किया किया सिलेक्ट अ प्रोडक्ट। हमने स्टेनलेस स्टील मॉडुलर किचन को सिलेक्ट किया। उसके बाद टाई अप विद वेंडर। अब ये वेंडर्स कौन होंगे? सप्लायर्स एंड एजेंट्स, जिनके थ्रू रॉ मटेरियल या सेमी फिनिश मटेरियल या फिनिश मटेरियल आपके पास आता है। अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो इसका मतलब आप माल नहीं बनाते हैं, तो कोई ना कोई वेंडर तो आपको सप्लाई देगा। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो आप जो मटेरियल बनाते हैं उसके लिए रॉ मटेरियल की ज़रूरत है, तो कोई ना कोई वेंडर या सप्लायर या एजेंट आपको मटेरियल देगा। तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है, जो प्रोडक्ट आप बनाना चाहते हैं उसका सिलेक्शन करें। सिलेक्शन करने के बाद टाई अप करें, किससे? वेंडर्स से, सप्लायर से और एजेंट से। और जब आप किसी इंडस्ट्री में काम करते हैं तो आपको रिसर्च करनी होती है कि उस इंडस्ट्री के वेंडर्स कहाँ पर हैं, सप्लायर्स कहाँ पर हैं, ट्रेडर्स कहाँ पर हैं, मैन्युफैक्चरर्स कहाँ पर हैं। उनसे कॉन्टैक्ट करो, उनसे मीटिंग करो, उनसे प्रोडक्ट के सैम्पलिंग चेक करो, उनकी प्राइस लिस्ट लो, उनकी टर्म्स एंड कंडीशन को समझो, उनकी सप्लाई की सप्लाई चेन के टाइम लाइन को समझो कि भाई कब कब वो मटेरियल सप्लाई दे सकते हैं, कितने दिन में आपको दे सकते हैं, कितना आपको एडवांस देना होगा, कितना आपको उधार मिलेगा, वो सारा टाई अप आप पहले से करके रखें। उसके बाद स्टार्ट मार्केटिंग। अपने प्रोडक्ट में अगर आप सेल जनरेट करना चाहते हैं ना, तो आपको मार्केटिंग करनी होगी। और फ्रेंड्स, दुनिया का कोई भी ऐसा व्यापार नहीं है जो बिना मार्केटिंग के चल जाए। हर प्रोडक्ट की मार्केट जब तक नहीं होगी, मार्केटिंग किसी भी लेवल की हो सकती है, जब तक मार्केटिंग नहीं होगी तो उस प्रोडक्ट की जानकारी कंज्यूमर तक नहीं पहुंचेगी या एंड यूजर तक नहीं पहुंचेगी। जब जानकारी नहीं पहुंचेगी तो सेल कहां से होगी? तो आपको क्या शुरुआत करनी है, स्टार्ट मार्केटिंग। अब मार्केटिंग का एक अपने आप में एक चैप्टर है जिसके बारे में अलग से हम बात करेंगे। अभी तो मैं बात कर रहा हूँ कि process and system and documentation क्या है। फाइन, तो आप मार्केटिंग शुरू करें। मार्केटिंग को अगले टॉपिक में हम लेने वाले हैं। नेक्स्ट, लीड जनरेशन। मार्केटिंग से आपके पास क्या आएगा, बहुत सारी लीड जनरेट होंगी। उस लीड को रेगुलर फॉलो अप करें। तो लीड कैसे जनरेट करना है वो मार्केटिंग के चैप्टर में आपको बताएंगे। जब बहुत सारी लीड्स आपके पास आएंगी तो लीड्स का रेगुलर फॉलो अप करना है, उनको प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन देनी है, प्रोडक्ट के सैंपल हैं, कैटलॉग है, प्राइस लिस्ट है, या क्या क्या सर्विसेज या क्या क्या सपोर्ट आप देने वाले हैं उसकी पूरी जानकारी आप देने वाले हैं। तो लीड जनरेशन पर फॉलोअप की स्ट्रैटेजी लगाते हैं। और फॉलोअप की स्ट्रैटेजी भी अगला एक चैप्टर है जिसमें हम फॉलोअप का एक एक सिद्धांत सीखेंगे और अपने बिजनेस में कैसे इंप्लीमेंट करना है उस पर अमल करेंगे। उसके बाद बूस्ट योर सेल. फ्रेंड, दुनिया में कोई भी ऐसा व्यापार नहीं है जो बिना सेल के ग्रोथ कर जाए।
आप कितना भी अच्छा स्टाफ रख लें, कितना अच्छा मैनेजमेंट कर लें, कितना अच्छा प्रोडक्ट डेवलप कर लें, कितना अच्छा एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ बना लें, कितना अच्छा इंटीरियर कर लें, जब तक आपके पास सेल नहीं होगी तब तक आप ग्रोथ नहीं करेंगे। और ग्रोथ कब होगी? जब सेल रेगुलर बढ़ती जाएगी। सेल के ग्राफ को हमेशा ऊपर की तरफ बढ़ाना है, उसके लिए सेल्स को बूस्ट करना है, सेल्स की लीड्स को बूस्ट करना है और फोकस ऑन ग्रोथ करना है। बहुत साल पहले ना ये कहा जाता था कि भाई आप अगर अपने फैमिली में बात करेंगे, दादाजी से, पिताजी से और जो आपके फैमिली के सीनियर लोग हैं उनसे बात करेंगे, तो उन्होंने एक बात कही थी कि बेटा व्यापार पे ध्यान दोगे तो व्यापार चलेगा। यस और नो? उन्होंने ये कहा था कि बेटा व्यापार पर ध्यान दोगे तो व्यापार चलेगा। तो वो व्यापार को चलाने की बात थी। दूसरी महत्वपूर्ण बात क्या है, जब व्यापार को बढ़ाने पर ध्यान दोगे तो व्यापार बढ़ेगा। तो व्यापार को चलाना भी है, उसको बढ़ाना भी है। धीरे धीरे आपकी कंपनी के दो अलग अलग पार्ट हो जाएंगे, एक तो व्यापार को चलाना और दूसरा व्यापार को बढ़ाना। इन सारे टॉपिक्स पर हम आगे आने वाले चैप्टर्स पर बात करने वाले हैं। आज हमने बात की है कि procedure and documentation for business establishment क्या है। एक बार मैं सारे पॉइंट्स को दोबारा एक बार रिवाइज कर देता हूँ। फ्रेंड्स, मेरा आपसे लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप जो भी चीज़ वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं ना, ये मत सोचना कि जब ये सारा होमवर्क इकट्ठा हो जाएगा तब सारी वीडियो एक साथ देखकर समझकर फिर मैं इंप्लीमेंट करना शुरू करूंगा। जो जो चीज़ आपने अपने बिजनेस में अभी तक नहीं की है उसको तुरंत अप्लाई करें और तुरंत अप्लाई करने के बाद फिर नेक्स्ट वीडियो को आप देखें। तो पहला हो गया business identity, sole proprietorship, OPC, partnership, LLP, private limited company, public limited company. ये आपने डिसाइड कर लिया कि भाई बिजनेस की क्या आइडेंटिटी आपको क्रिएट करनी है। उसके बाद आपने डिसाइड कर लिया कि भाई कौन कौन से सर्टिफिकेट्स उसके लिए रिक्वायर्ड है, शॉप एस्टेब्लिशमेंट हो गया, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लाइसेंस हो गया, MSME registration, PAN number, GST, required licence अगर कोई चाहिए तो, और बैंक अकाउंट, है ना। और साथ साथ जब ये बन के तैयार हो जाएगा तो उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने ये डिसाइड करना है कि मेरे बिजनेस की वर्किंग क्या होगी, रिटेल करूंगा, होलसेल करूंगा, distribution, trading, manufacturing, import, import export, या दोनों इकट्ठे, या कमीशन बेसिस पर हम स्टेप बाय स्टेप बिजनेस करेंगे, है ना। बहुत सारे लोग कमीशन बेसिस पर ही करते हैं। उनका काम क्या होता है, ना तो वो बाय करके सेल करते हैं एज ए ट्रेडर, वो क्या करते हैं कि किस किस को कौन कौन सा मटेरियल चाहिए उनकी डिमांड को नोट करते हैं और सप्लायर से कांटेक्ट करते हैं और बोलते हैं कि भाई मैं आपको एक बायर दे रहा हूँ, उसके बदले मुझे इतना कमीशन चाहिए, तो वो कमीशन बेसिस पर भी काम करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद आप बिजनेस का शुभारंभ करें। शुभारंभ करने के लिए अपने प्रोडक्ट का सिलेक्शन करें, उसका प्रॉपर कैटलॉग बनाएं, ब्रोशर बनाएं। और आज के टाइम पर तो इतना बढ़िया हो गया है कि आप डिजिटल कैटलॉग बना सकते हैं। डिजिटल कैटलॉग बना के कंज्यूमर के साथ शेयर करें और टाई अप कर लें अपने वेंडर से जो भी आपको मटेरियल देने वाले हैं, सप्लाई देने वाले हैं। बहुत सारी जगह पर हमें टाई अप की ज़रूरत नहीं पड़ती, एक होलसेल मार्केट होती है, हम वहाँ पर जाते हैं, बहुत सारी शॉप से कॉन्टैक्ट करते हैं, देखते हैं, प्राइस लिस्ट लेते हैं और उनसे मटेरियल बाय करना शुरू कर देते हैं, है ना। लेकिन कई बिजनेसेस में स्पेसिफाइड वेंडर्स होते हैं जहां पर हमें उन वेंडर्स से ही माल लेना चाहिए जो best quality, best product, best price पर हमारे साथ डील करें और टाइम कमिटमेंट एंड डिलीवरी के साथ डील करें। उसके बाद स्टार्ट मार्केटिंग, मार्केटिंग शुरू करें, लीड जनरेट करें, सेल्स को बूस्ट करें और फोकस करें ग्रोथ पर। इन तीनों बारों विषयों पर हम अलग से चर्चा करने वाले हैं हमारे आने वाली क्लासेस में, ताकि हम ये समझ पाएँ कि राइट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या होती है। फ्रेंड्स, मेरा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप लोगों के लिए क्यू एंड ए क्लास होगी जिसमें आप अपने सभी प्रश्नों के जवाब लाइव मुझसे पूछ सकते हैं। उसके लिए ज़रूरत है आपके पास क्वेश्चंस नोट होने चाहिए। आज आप क्लास अटेंड कर रहे हैं, आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है, आप सोचोगे मैं बाद में पूछ लूँगा, तो वो स्किप हो जाने वाला है। और एक वीडियो को आप कई बार देखें, हर बार जब आप अलग तरीके से देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि अलग प्रश्न आपके मन में पैदा होगा और उस प्रश्न को ज़रूर नोट करें और क्यू एंड ए क्लास में अपना प्रश्न ज़रूर पूछें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।